हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख रहे हैं, रेलवे नई भर्ती 23-24, आप सभी 2019 से लेकर के अभी तक रेलवे भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। जितने भी इसमें शिक्षक हैं उन लोगों को भी रेलवे भर्ती का बेसब्री से इंतजार है और उनसे कई गुना ज़्यादा जो बेसब्री से इंतजार है वो हमारे प्रिय सभी साथी को है, जो छात्रों को है जो रेलवे का तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आईटीआई बेस पे हो या फिर नॉन आईटीआई बेस पे हो। जो रेलवे से अप्रेंटिस किए हैं वो भी छात्र उतना ही बेसब्री से रेलवे भर्ती का इंतजार कर रहे हैं जो यहाँ पे ट्वेल्थ बेस पे हैं या फिर ग्रेजुएशन बेस पे रेलवे भर्ती का फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम आपको एक आंकड़ा दिखाने वाले हैं और देखिए जो प्रीवियस भर्ती का डेटा को अगर मानकर चले, अभी तक रेलवे भर्ती लाने के लिए दो दो बार दो दो बार सभी शिक्षकों, सभी छात्रों के द्वारा मिलकर महाविशाल ट्विटर कैंपेन किया गया, पर रिजल्ट अभी तक कुछ भी हाथ नहीं लगा, मतलब शून्य रिजल्ट। अभी तक रेलवे की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया इसके रिगार्डिंग नहीं आया। एक दो रेलवे के ऐसे डिवीजन है जहां से आपको उनका ट्विटर ट्वीट का रिप्लाई भी आया कि हमने इतना भर्ती दिया है, हमने वैसे भर्ती दिया, हमने ऐसे भर्ती दिया, तो उन सभी जो रिप्लाई को उनको इग्नोर करिए। अब भर्ती का जो लास्ट और आखिरी उम्मीद बचा हुआ है कि कब तक आपका भर्ती जारी होगा, और बहुत सारे छात्र का सवाल आता है कि क्या सर प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना चाहिए या फिर हमें कोई प्राइवेट लिमिटेड या फिर हमें कोई नई भर्ती का जो रुख है उधर अपना उसके बारे में सोचना चाहिए, रेलवे का उम्मीद छोड़ देना चाहिए। टेंशन मत लीजिए डियर साथियों, आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। और ये भी देखेंगे कि ये जो 6 लाख का आंकड़ा है, 6 लाख का आंकड़ा ये जो पहले था, अब वो आंकड़ा मात्र डेढ़ लाख पे रह गया है। मतलब शुरू में जब बात करें तो ये भर्ती 6 लाख थी, टोटल भर्ती, टोटल सीटों का संख्या बता रहे 6 लाख था रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग। अभी यहाँ पे जो Latest Update आया है उसमें आपको 1.5 लाख का ही जिक्र किया जा रहा है। आखिर ये 4.5 लाख पद कहाँ गया, इसके बारे में आपको बताएंगे। बहुत सारी ऐसी जानकारी होती, होती है जो रेलवे का जो अपडेट है, कुछ ना कुछ अपडेट आपको रोज देखने को मिलता है। सबका वीडियो बना, बना पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए जो भी अपडेट आता है हम आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड करते रहते हैं। तो जितने कैंडिडेट ज्वाइन नहीं किए हैं कर लीजिएगा, ताकि ऐसे अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। और इस वीडियो से हम बहुत सारे जो छात्रों का कंफ्यूजन है वो कंफ्यूजन उम्मीद है मुझे कि दूर हो जाएगा। खासकर जो सबसे बड़ा सवाल है कि रेलवे नई भर्ती कब देगा, क्या फिजिकल प्रोटेस्ट हम लोगों को करना पड़ेगा तो रेलवे नई भर्ती देगा, या फिर जो प्रीवियस 2019 का भर्ती को लेकर चले, 2018 की भर्ती को लेकर चले, वैसे ही अगर माने तो रेलवे अपने आप भर्ती दे सकता है, ठीक है ना। तो टेंशन मत लीजिए, पूरा डिटेल से बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जो लोग भी चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि रेलवे से related A to Z information आप सभी को देखने को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हर तरह का इंपॉर्टेंट अपडेट आपको वहां पर देखने को मिलते रहता है।
तो जैसा कि आप लोग पहले से इसके रिगार्डिंग अपडेट मिल चुका होगा कि आपका 5 दिसंबर के डेट में कोटा में एक अखबार जो पब्लिक हुआ उसके माध्यम से आ, हमारी भर्ती के मुद्दे को यहाँ पे प्रकाशित किया गया, ठीक है। और इसमें आपको बताया जा रहा है कि रेलवे में करीब डेढ़ लाख पद जो हैं रिक्त हैं। सबसे अधिक पद संरक्षा के, संरक्षा अर्थात आप लोग भली भांति जानते होंगे जिसे आपका सेफ्टी कैटेगरी कहा जाता है। कौन सा कैटेगरी? सेफ्टी कैटेगरी जिसे कहा जाता है, सुरक्षा से संबंधित पोस्ट टोटल यहाँ पे 1.5 लाख है। अगर आपको याद होगा तो जब भर्ती का बात चल रहा था आज से लगभग 6 से 7 महीने पहले, तो ये जो पद था टोटल 3 लाख था। कितना? 3 लाख पद था। 3 लाख पद से कम होकर 2,48,000 पद हुआ। जो रेलवे आपका जब यहाँ पे ऑफिशियल रेलवे ही बताया है इसको कि 2,48,000 पद रिक्त थे। अब ये 2,48,000 पद से घटकर आपका आ गया है 1.5 लाख पद, 1.50 लाख पद। अब देखिए आने वाला टाइम में क्या 1.5 लाख भी भर्ती रेलवे देगा, जिसमें RPF, group D, constable, ALP technician जो बहुत ही डिमांडेबल और रेलवे को बहुत जरूरत है इस भर्ती की, NTPC, junior engineer, senior section engineer, तमाम तरह के बहुत सारे ढेरों पोस्ट हैं जिसमें रिक्रूटमेंट आना बाकी है। अभी आप लोग रिसेंटली एक न्यूज़ देखे होंगे कि एक एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट जो थे वो आप बीच रास्ते में ट्रेन को छोड़कर चले गए। रीजन क्या था कि वो ऑलरेडी जो अपना ड्यूटी से ओवर, ड्यूटी खत्म होने के बाद वो ऑलरेडी उनका ड्यूटी ओवर हो रहा था, तो जहां पे उनका ड्यूटी का टाइमिंग खत्म हुआ वहां पे वो अपना ट्रेन को छोड़कर चले गए। इससे पूरा ये सिस्टम रेलवे का सामने आ रहा है कि रेलवे में कर्मचारियों की भारी कमी है और सबसे ज्यादा जो कर्मचारियों की कमी है ना वो आपका है एएलपी की, असिस्टेंट लोको पायलट। एक एएलपी जो आठ घंटे, आठ घंटे काम के लिए सुरक्षित होता है, ठीक है, इनसे क्या किया जा रहा है कि यहाँ पे 12 घंटे 14 घंटे तक काम किया जा रहा है। अब बताइए जो एएलपी 8 घंटे के लिए सुरक्षित अपना ड्यूटी कर सकता है, अगर उनसे 12 घंटे 14 घंटे अगर डिपार्टमेंट वर्क लेगी तो इन फ्यूचर अगर कोई भी ट्रेन हादसा होता है तो जिम्मेदार इसका कौन होगा, जिसमें हजारों लोगों की जान जाती है उसकी जिम्मेदार कौन होगा। तो ये सारी बातों को रेलवे को समझना पड़ेगा, पर सरकार को इससे कोई भी लेना देना नहीं है। अगर लोग मरते हैं तो मरे, उनसे कोई भी उनको लेना देना नहीं है, बस उनको किसी तरह यहाँ पे सिस्टम को चलाना है और ये उनको दिखाना है कि पब्लिसिटी में कि हाँ हमने इतने ट्रेन को लॉन्च किया, हमने स्पीड को 110 से बढ़ाकर 130 कर दिया, 160 कर दिया, पर यहाँ पे भर्ती कुछ भी नहीं आया। ट्रेनों का संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा, पर एम्प्लॉय जो है बढ़ने के जगह घट रहे हैं। हर महीने हजारों की तादाद में जो रेलवे के कर्मचारी है वहाँ पे रिटायर हो रहे हैं, पर हर महीने तो भर्ती आ नहीं रही है। लास्ट आपका 2019 में भर्ती आई थी, उसके बाद अभी तक कोई भी भर्ती यहाँ पे देखने को नहीं मिला। तो ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे, तो यहाँ पे यही सब बताया गया है। और जो मैंने 6 लाख आपको पोस्ट बताया था ना, वो 6 लाख टोटल पोस्ट अगर यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो लोग काम कर रहे हैं, जो लोग कॉन्ट्रैक्ट बेस पे काम कर रहे हैं, अगर उन सभी भर्ती को मतलब जोड़ा जाए, ठीक है, तो यहाँ पे 6 लाख टोटल पद होते हैं। हालांकि 50% से ज़्यादा पद जो है रेलवे कॉन्ट्रैक्ट बेस से भर लिया है, तो यहाँ पे लगभग आपका 1.5 लाख के आसपास पोस्ट बचता है जो आप सभी के लिए यहाँ पे रेलवे बहाली में निकालेगी। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को आपको बताया गया है कि वो युवा वैकेंसी की घोषणा के इंतजार में कर रहे हैं। ट्रेनों का स्पीड बढ़ाकर पहले 130 किलोमीटर प्रति घंटा से चलाया जा रहा है, 100 से बढ़ाकर कहीं 110 से 140 किया जा रहा है। टोटल एक एक डिवीजन में 2122 सीटें खाली है। तो इसके रिगार्डिंग आपको तमाम जो अपडेट है वो इस न्यूज़पेपर में दिया गया है। आपको न्यूज़पेपर टेलीग्राम व्हाट्सएप पर हम प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ पर आप जाकर डिटेल से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल बताया जा रहा कि कर्मियों पर अधिक बोझ बढ़ रहा है। जब यहाँ पे एम्प्लॉय नहीं होंगे तो वर्कलोड तो बढ़ेगा ही। अब देखिए ये सब तो था जो भी इंटरनली बातें चल रही थी। अब बात करते हैं मुद्दे पे कि आखिर भर्ती रेलवे कब रिलीज करेगा। तो देखिए 2019 में जो आपका इलेक्शन हुआ था, 2019 का इलेक्शन के अगर मद्देनजर देखें और 2023 इलेक्शन सॉरी 2024 इलेक्शन को अगर देखें तो यहाँ पे जो आपका भर्ती आया था वो आपका मार्च में आचार संहिता लागू हो जाएगा। मार्च में आचार संहिता लागू हो जाएगा तो पिछला बार जो भर्ती आया था वो आपका फरवरी के मंथ में आया था, ठीक है, फरवरी के मंथ में आया था, उसके बाद आपका आचार संहिता लग जाता है। तो सेम 2024 का भी ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। एक्सपेक्ट क्या 100% ये कंफर्मेशन मांगा जा रहा है। मैंने भी बहुत सारे टीचरों से ऐसे कंसल्ट किया तो उनका भी यही मानना है कि हम लोगों ने ट्विटर कैंपेन करके भी देख लिया, पर यहाँ पे कोई भी रिजल्ट फेवर में हमारे नहीं आ रहा। तो हमारे पास लास्ट और अंतिम ऑप्शन यही है कि हम लोग जनवरी और फरवरी का इंतजार करें। और पूरा उम्मीद है, ठीक है, पूरा उम्मीद है कि फरवरी तक आपका जनवरी एंड नहीं तो फरवरी तक आपका न्यू रेलवे न्यू रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हो जाएगा। ठीक है, अब ये अभी तक कंफर्मेशन नहीं हो पाया कि सबसे पहले रेलवे किस पोस्ट का नोटिफिकेशन जारी करेगा, पर यह कंफर्मेशन है कि फरवरी तक आपका पूरा हंड्रेड परसेंट न्यू रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि मार्च 2024 से फिर आपका आचार संहिता लागू हो जाएगा, 2019 वाला फिर से रूल को यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। तो उम्मीद है कि आपका जनवरी नहीं तो फरवरी तक आपका लास्ट यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो सभी छात्र जो यहाँ पे कंफ्यूजन थे कि सर क्या करें क्या नहीं करें, कुछ समझ में नहीं आ रही, तो डियर देखिए टेंशन मत लीजिए, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अपना प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए, अपना प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए। इसके साथ साथ जो आईटीआई पास छात्र हैं वो लोग ध्यान दीजिएगा, जो आईटीआई पास छात्र हैं वो लोग क्या करिए कि जो अल्टरनेट वैकेंसी आता है, जैसे इसरो का वैकेंसी हो गया, सेल हो गया, भेल हो गया, और भी बहुत तरह के विभाग हैं जो आईटीआई बेसिस पे आपका सरकारी भर्ती निकालती हैं, तो आप लोग इसमें भी ट्राई करते रहिएगा। बाकी हर भर्ती का नोटिफिकेशन आपको चैनल पे देखने को मिलता है, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा। बाकी इसके ऊपर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आपका क्या रिएक्शन है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, तभी सभी छात्रों को जागरूक किया जा सके। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।